इस वक्त सुबाटे, बेस बच्छे और हमने नारान से नाचना करती है, मून रेस्टून के और हम दलने लगेंगे लगें लगें कि तरफ जो के परास्ता हम एपकाबाद से होते हुए जाएगें, तो लेट्स मूँए यह हम एक जगा रुकें बाला कोट के बाद सम अन्नोन रोड पे और यहां पे है यह पुली, तो अब हम इसमें से ट्रैवल करके वहां तक जाएंगे और वहां से वापस आएंगे, और फिप्टी रुपी पर पर से चार्ट चुकें, यह हम चारो इसमें बैठ चुकें, और अ हम इसके ऊपर से ट्रैवल करने हैं, यह हमारे नीचे ठाड़े मारता हुआ, दरिया, दरिया-ए-कुनाद, झारो बाला कोर्स करके निकल रहे हैं तो यह तेज बारिश शरू हो गही है, जर्शार बहुत है, निकिन बारिश के बिनों में, मिली प्लेशे पे बहुत पहुत हैं गाड़ी चलाएं। आप्रवाद पहुंचे हैं तो साड़े चार पे हम एप्रवाद पहुंचे हैं और ये है एप्रवाद आप्रवाद पहुंचे हैं तो साड़ी मरी रोड को सिचला शुरू हो जाता है जहां से गलियात का सिस्टम शुरू होता है जिसमें मुक्तलिफ गलियां आती है जिनके मुक्तलिफ नाम है जीका गली, डूंगा गली, नतिया गली और ये पाकिस्तान की सब से कुछूरत सड़क मारी रोड तो आएं वक्रवाद को ऐसे मैं आपको मुक्तलिफ जगाएं इसकी दिखाएं पाकिस्तान का कौमी दरख्त दियोदार है जो के पाकिस्तान के शुमाल में पाया जाता है इसकी लंबाई 40-50 मीटर जबके इसके तने का कतर यानी डायमीटर 3 मीटर तक होता है और पाकिस्तान के शुमाल का तमाम तर सबजे का सहरा इसी दरख्त को जाता है इसी तरह बल खाती सड़कों पर चलते हुए नतिया गली का ये सफर हमारा इक्ताम पजीर हुआ झाल